नमस्कार दोस्तों, welcome to Net Diksha. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप अपने mobile phone के जरिए passport online apply कर सकते हो। सो दोस्तों रिसेंटली मैंने पासपोर्ट बनाया अपने लिए, तो यहाँ पे जो भी मेरा एक्सपीरियंस अनुभव है वो मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से online apply करना होता है, और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से पासपोर्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं और क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना होता है। उसके नेक्स्ट स्टेप आता है जब आपको पुलिस वेरिफिकेशन के लिए बुलाएगा या फिर आप खुद पुलिस स्टेशन में जाते हो, वहाँ पे किस तरीके का डॉक्यूमेंट पूछते हैं, सारा चीज़ें मैं डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो इस वीडियो में आ, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा अप्लाई कैसे करना होता है और वहाँ पे क्या चीज़ें, कौन सा कौन सा इन्फॉर्मेशन आपको रेडी रखना होता है अप्लाई करने का वक्त।
तो दोस्तों पासपोर्ट अप्लाई के समय यहाँ पे फिलहाल कोई डॉक्यूमेंट का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको जो भी एड्रेस वगैरह है आपके डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग, जैसे कि जब भी आप अप्लाई करने के लिए बैठे तो आपके जो भी आईडी प्रूफ है वो साथ में लेके बैठे। स्पेशली मैं आज जो पासपोर्ट बनाने वाला हूँ यहाँ पे एक ही डॉक्यूमेंट जो है मैं यूज़ करने वाला हूँ वो है Aadhar कार्ड। Aadhar कार्ड में आ, कोशिश करूँगा सारे जगह में देने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैं सबसे पहले प्ले स्टोर में जाऊंगा और जाके एक एप्लीकेशन डाउनलोड करूंगा जिसका नाम है एम पासपोर्ट। ये वाले एप्लीकेशन है, तो चलिए ओपन कर लेते हैं। और होम स्क्रीन आ जाएगा कुछ इस टाइप से। तो हम पहली बार यहाँ पे इसको यूज़ कर रहे हैं तो हमें रजिस्टर करना होगा। तो हम यहाँ पे न्यू में क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट पासपोर्ट ऑफिस में जाके क्लिक करेंगे। आपके राज्यों में जो भी बड़ा पासपोर्ट ऑफिस है, मेन ऑफिस है, उसका नाम यहाँ पे आ जाएगा। बेसिकली आपको वही सिलेक्ट करना होगा। तो देखिए यहाँ पे सब बड़ा बड़ा जो पासपोर्ट ऑफिस है, पुणे, पटना, नागपुर, मुंबई, मदुरई, लखनऊ, तो इस तरीके से आ जाएगा। तो मैं वेस्ट बंगाल से हूँ तो मेरा सबसे बड़ा जो है कोलकाता होगा, तो मैं कोलकाता सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद गिवन नेम मतलब आपका फर्स्ट नेम, और उसके बाद आपके लास्ट नेम, और नेक्स्ट आपको यहाँ पे आपका कैलेंडर से डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे एक वैलिड ईमेल आईडी डालना है। Do want your login ID to be same as email ID, इसका मतलब है अगर आपकी ईमेल आईडी को लॉगिन आईडी बनाना चाहते हो तो यहाँ पे ईएस कीजिए, अगर नहीं करना है तो नो में यहाँ पे सिलेक्ट है, यहाँ पे आप कुछ भी टाइप कर सकते हो। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा यहाँ पे ईएस करें आप। उसके बाद आ, आपको यहाँ पे पासवर्ड टाइप करना है, सेम पासवर्ड को यहाँ पे कंफर्म करना है। पासवर्ड दोस्तों यहाँ पे बनाएंगे letter, number, small letter, capital letter सब मिक्स करके डिजिट की एक पासवर्ड बना लीजिएगा, वो स्ट्रांग पासवर्ड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे को भी अगर आप पासवर्ड भूल जाए उसके लिए कुछ हिंट क्वेश्चन यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे देखिए बर्थ सिटी, फेवरेट फूड, ये सब कुछ सिलेक्ट करके उसका आंसर भी टाइप करना होगा। इस तरीके से आप इन फ्यूचर अगर भूल जाते हो तो आप यहाँ से पासवर्ड रिकवर कर सकते हो। नेक्स्ट आपको यहाँ पे जो कैप्चा दिख रहा है, इस कैप्चा को as it is same to same यहाँ पे टाइप करना है। टाइप करने के बाद यहाँ पे सबमिट में क्लिक करना है। ठीक है, तो चलिए मैं आगे प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। मैं एक बार फॉर्म को फिल कर लेता हूँ। तो चलिए मैंने सबमिट में क्लिक कर दिया।
सो, देखिए अभी हमारा यहाँ पे आ रहा है थैंक यू फॉर रजिस्टर. तो दोस्तों हमारा ईमेल में एक लिंक भेज दिया गया है, उस लिंक पे क्लिक करके हमारा ईमेल आईडी को वेरीफाई करना होता है। तो चलिए अभी चलते हैं जीमेल बॉक्स में और वहाँ पे जाके हम इसको क्लिक करके वेरीफाई कर लेते हैं। तो देखिए मेरा ईमेल बॉक्स में ये एक ईमेल आ चुका है और यहाँ पे नीचे कोई लिंक तो होगा, तो देखिए इस लिंक पे क्लिक करके हमें इस अकाउंट को एक्टिवेट कर लेना है। सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए हमें यहाँ पे ऑलरेडी रीडायरेक्ट कर दिया है। तो हम अभी अपना जो ईमेल आईडी यूज़र आईडी बनाया था वो ईमेल आईडी को यहाँ पे टाइप करेंगे और सबमिट करेंगे। तो मैंने सबमिट में क्लिक कर दिया है। तो देखिए यहाँ पे पॉपअप मैसेज आ चुका है, देख पा रहे हो यहाँ पे your account has been activate successfully. तो हम अभी फिर से एप्लीकेशन में वापस जाएंगे। सो दोस्तों अभी हमने रजिस्टर कर लिया है। हम लोग अभी यहाँ पे एग्जिस्टिंग यूज़र में क्लिक करेंगे, ये वाले पहला वाला ऑप्शन पे, और लॉगिन आईडी मतलब हमारे ईमेल आईडी टाइप करेंगे और यहाँ पे कंटिन्यू में क्लिक करेंगे। अपना पासवर्ड जो भी आपने से आ, लगाया है वो पासवर्ड यहाँ पे डालेंगे, यहाँ पे ये कैप्चा डालेंगे और लॉगिन में क्लिक करेंगे। और लॉगिन में क्लिक कर दिया मैंने। सो दोस्तों फाइनली हमने यहाँ पे लॉगिन कर चुके हैं और यहाँ पे लेफ्ट साइड में बार में देखिए बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है। सबसे पहले अप्लाई फ्रेश पासपोर्ट यहाँ पे क्लिक करना है, स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। तो सबसे पहले मैंने अपना स्टेट सिलेक्ट कर लिया, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। तो आपके सामने कुछ इस टाइप का ऑप्शन आ जाएगा अभी। और सबसे पहले आ रहा है कि फ्रेश पासपोर्ट, तो हमें यहाँ पे फ्रेश पासपोर्ट में क्लिक करना है क्योंकि हम फ्रेश जो है नया पासपोर्ट अप्लाई कर रहे हैं। और यहाँ पे ऑप्शन है कि टाइप ऑफ, तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएगा, नॉर्मल और तत्काल। नॉर्मल मतलब आपको नॉर्मल पंद्रह सौ रुपये में हो जाएगा, तत्काल करेंगे तो आपका पासपोर्ट बहुत जल्दी बन जाएगा, बट उसका पास पैसा भी लगेंगे और उसके लिए आपको जो है वैलिड रीज़न भी देना होगा पासपोर्ट ऑफिस में कि आप तत्काल पासपोर्ट क्यों अप्लाई कर रहे हो। आप अगर चाहते हो तो कर सकते हो, बट मैं नॉर्मल पासपोर्ट अप्लाई करूंगा। तो सबसे पहले मैंने सिलेक्ट कर लिया फ्रेश पासपोर्ट, उसके बाद मुझे सिलेक्ट करना है नॉर्मल, उसके बाद टाइप ऑफ पासपोर्ट बुकलेट, जो पासपोर्ट का पासबुक आता है तो वहाँ पे जो पेजेस है वो छत्तीस पेजेस का आता है, सिक्सटी पेजेस का आता है, तो आपको कौन सा चाहिए वो चूज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे थर्टी सिक्स पेजेस का आ, आ, अभी सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे आ जाएगी गिवन नेम, मतलब आपके फर्स्ट नेम सर नेम आपके जो भी है यहाँ पे डालना है। उसके बाद नीचे आता है कि आपको have you ever known by other name, आपके कोई दूसरा नाम है क्या, तो अगर है तो येस कीजिए, नहीं तो नो पे क्लिक कर दीजिए। Have you ever change your name, अगर आपने चेंज किया है तो आपको यहाँ पे येस करना है, नहीं किया तो नो करना है। यहाँ पे कोई गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना है इस कैलेंडर से।
Is your birth place out of India, अगर नो है तो नो कीजिए, अगर अगर आप इंडिया के बाहर से आपका जन्म हुआ तो आप येस कीजिए, अगर इंडिया पे ही आपने आपके जन्म हुआ मतलब born and brought up India तो आपको यहाँ पे नो सिलेक्टेड है, नो ही रहेगा। उसके बाद आपका बर्थ प्लेस, सिटी, टाउन, गांव जो भी है आपको यहाँ पे लिखना है, मतलब आपको ये स्टेट सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे जेंडर में मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी है सिलेक्ट करना है। यहाँ पे नीचे मैरिटल स्टेटस दिख रहा है आपको, यहाँ पे मैरिटल स्टेटस पे अगर जो भी है वो सिलेक्ट कर लेना है। सिटीजनशिप ऑफ इंडिया कैसे है आप, मतलब बात से है, मतलब मैंने यहीं पे जन्म लिया है तो यहाँ पे ये सिलेक्ट कर लें। अगर दूसरा कुछ है तो आप वहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। आ, उसके बाद PAN number available, voter ID available, ये मैंडेटरी नहीं है तो आप देना चाहते हो तो दे सकते हो, बट मैं नहीं दूंगा। नेक्स्ट आता है कि एम्प्लॉयमेंट टाइप, आप सेल्फ है तो सेल्फ कीजिए, कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय या फिर कुछ और है तो आप यहाँ पे और सिलेक्ट कर सकते हो। आपके पेरेंट्स गवर्नमेंट सर्वेंट है या फिर हस्बैंड गवर्नमेंट सर्वेंट वगैरह है तो आप यहाँ पे येस कीजिए, नहीं तो नो ही रखिएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यहाँ पे आपका जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है यहाँ पे देखिए, जो भी आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पे जैसे ही सिलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से आपको ये देखिए, इस applicant eligible for non E C R category. Non E C R मतलब दोस्तों आपके पास अगर टेंथ पास का सर्टिफिकेट है, मार्कशीट है, आ, तो आप नॉन ई सी आर के लिए यूज़ कर सकते हो, मतलब अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा आपके पास अगर आपने इनकम टैक्स फाइलिंग वगैरह करते हो, आप अगर अच्छे खासे आपके इनकम है तो आप तो भी आपके पास अगर टेंथ पास सर्टिफिकेट नहीं है उसके ज़रिए आप कर सकते हो। उसके अलावा आप अगर 65 प्लस सीनियर सिटीजन है, ओल्ड एज है, तो आपको डिफ़ॉल्ट नॉन ई सी आर पासपोर्ट दिया जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप नॉन नो सिलेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे विजिबल डिस्टिंग्विश मार्क यहाँ पे कुछ नहीं है, नीचे आधार नंबर डालेंगे और उसके बाद आपको यहाँ पे येस में एग्री करके सेव डिटेल में क्लिक करना है, उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक करना है। तो ये पूरा फॉर्म को मैं सही तरीके से भरता हूँ और आगे आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने नो सिलेक्ट कर दिया है। इस applicant eligible for non E C R category by default यहाँ पे सिलेक्ट हो गया है। और अगर आप नॉन ई सी आर का कुछ डॉक्यूमेंट का लिस्ट देखना चाहें तो यहाँ पे क्लिक करके क्लिक here पे क्लिक करके देख सकते हो। उसके बाद अपना आधार नंबर यहाँ पे डालेंगे, तो I agree में क्लिक करना है, येस में क्लिक करना है और सेव डिटेल में क्लिक करना है। तो your application form has been successfully saved. उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। तो अभी दोस्तों यहाँ पे आपका फादर नेम डालने का ऑप्शन आ गया, प्लीज़ एंटर फादर, मदर और लीगल गार्जियन नेम। तो मैं अपना फादर नेम डालूंगा। उसके बाद नीचे mother name, mother sir name, मतलब बेसिकली आपका फादर का फर्स्ट नेम, उसके बाद यहाँ पे फादर का लास्ट नेम, उसके बाद आपको यहाँ पे आपका मदर का फर्स्ट नेम, उसके बाद मदर का लास्ट नेम। उसके बाद आप अगर मैरिड है तो आपका यहाँ पे आपके वाइफ के नाम जो है यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद सेव डिटेल में क्लिक कीजिएगा और नेक्स्ट में क्लिक कर दीजिएगा। तो दोस्तों उसके बाद आता है आपके जो है एड्रेस वगैरह डालने का option. If your present address out of India, तो यहाँ पे येस है तो येस कीजिए और नो है तो नो कीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे house number and street name सब यहाँ पे डालना है। उसके बाद आपके विलेज सिटी जो भी है उसका नाम डालना है, उसके बाद स्टेट सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, पुलिस स्टेशन पक्का सिलेक्ट करना है, पिन कोड सिलेक्ट करना है, मोबाइल नंबर डालना है, टेलीफोन नंबर नहीं है तो चलेगा, बट ईमेल आईडी आपको एक देना है। लिखा है इस परमानेंट एड्रेस अवेलेबल, आपको यहाँ पे ई एस करना है। तो चलिए मैं फटाफट से इसको भर लेता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोगों का कन्फ्यूजन ये रहता है क्योंकि जो लोग गांव से अप्लाई कर रहा है, मतलब गांव से अगर कोई अप्लाई कर रहा है तो यहाँ पे गांव का मोस्टली घर के नंबर नहीं होता है, बट यहाँ पे घर का नंबर डालना होगा। यहाँ पे मैंने आधार दिया है एड्रेस प्रूफ के हिसाब से, तो मेरा आधार कार्ड में जिस तरीके से लिखा हुआ है सेम एज इट इज़ मैं यहाँ पे दूंगा। मतलब आधार में मेरा घर का नाम नहीं है, बट वहाँ पे लिखा है कि सन ऑफ मेरा फादर के नाम रहेगा, सेम टू सेम टाइप करना है। अगर थोड़ा भी इधर उधर होगा डॉक्यूमेंट वैलिडेशन का टाइम पासपोर्ट ऑफिस में प्रॉब्लम हो जाएगा। तो जो भी डॉक्यूमेंट आप दे रहे हो एड्रेस प्रूफ के, के लिए, वो डॉक्यूमेंट में जैसा लिखा है सेम ऐसा ही लिखिएगा। कि यहाँ पे देखो लिखा है your permanent address same as present address, तो मैं सेम एड्रेस पे ही रहता हूँ, तो मैं यहाँ पे ई एस कर देता हूँ और सेव डिटेल में क्लिक करता हूँ। यहाँ पे बता रहे please note that you will be not able to change, okay में क्लिक करें। तो यहाँ पे आपको इमरजेंसी कॉन्टैक्ट वगैरह डालना होता है। तो यहाँ पे emergency contact name and address और मोबाइल नंबर, टेलीफोन नंबर और ईमेल आईडी। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ अपना इमरजेंसी नेम एंड एड्रेस और मोबाइल नंबर और टेलीफोन नंबर छोड़ सकते हो क्योंकि आजकल टेलीफोन नंबर तो होता नहीं है। आ, तो ईमेल आईडी आप एक ज़रूर डाल दीजिएगा। चलिए डालते हैं और नेक्स्ट में क्लिक करते हैं। Have you ever been held hold any identity certificate वगैरह, नो करिएगा, ज़्यादातर केसेस में नो ही होता है, तो आप यहाँ पे नो कीजिएगा ये तिब्बत के लोगों के लिए। Detail of the previous current diplomat office passport, तो हम यहाँ पे नो पे सिलेक्ट करेंगे। एवर हेल्ड डिप्लोमेटिक पासपोर्ट, तो नो करिए। Have you ever applied for passport not issued, no पे क्लिक करें क्योंकि हम यहाँ पे फर्स्ट टाइम ही कर रहे हैं। सेव डिटेल में क्लिक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आएगा ढेर सारे क्वेश्चंस। एक्चुअली सभी में नो पे क्लिक करना है, तो जैसे देखिए यहाँ पे नो पे क्लिक किया और सेव डिटेल में क्लिक करते हैं, उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक करते हैं। सो दोस्तों आपके सामने अभी आपका एक पासपोर्ट का प्रीव्यू इस तरीके से आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ऐसा रहेगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक करना है, सेल्फ डिक्लेरेशन। सो दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा है प्रूफ ऑफ बर्थ, तो यहाँ पे कौन सा डॉक्यूमेंट देंगे आप, तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। यहाँ पे बहुत सारा डॉक्यूमेंट है। तो यहाँ पे मैं दोस्तों आधार सिलेक्ट कर देता हूँ। Proof of present address selected from the drop down menu, तो यहाँ पे मैं प्रेजेंट एड्रेस भी सिलेक्ट कर दूंगा। देखता हूँ यहाँ पे क्या क्या चीज़ें हैं। अरे बहुत सारे ऑप्शन है, रेशन कार्ड, रेंट एग्रीमेंट। तो मैं यहाँ पे आ, आधार, आधार कार्ड मैं दोनों जगह आधार ही दे दिया है। तो यहाँ पे पासपोर्ट सेवा एसएमएस सर्विस अगर लेना चाहते हो तो यहाँ पे ई एस कीजिएगा, आपको फिफ्टी रुपीज़ देना होगा। तो मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ क्योंकि मेरे को समय समय पे पूरा स्टेटस मालूम रहेगा। तो दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पे आना है नीचे, तो मैं यहाँ पे प्लेस अपना जो गांव का नाम है वही डाल देता हूँ और डेट यहाँ पे रहेगा। तो सेव डिटेल में क्लिक करते हैं। तो एग्री में क्लिक करना है, सेव डिटेल में क्लिक करना है और यहाँ पे सबमिट में क्लिक करते हैं। तो देखिए यहाँ पे आ रहा है योर एप्लीकेशन सबमिटेड, ओके में क्लिक करना है।
सो दोस्तों एप्लीकेशन को होम पेज में वापस आना है और उसके बाद आपको सबसे नीचे वाला option view saved submitted application यहाँ पे क्लिक करना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे दो एप्लीकेशन दिख रहा है, तो ऊपर वाला के ऊपर मैंने टैप किया और टैप करते हुए एक्सपेंड हो जाएगा। थ्री डॉट दिख रहा है राइट हैंड साइड में, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करते ही यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा view application detail and pay schedule appointment, तो वहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड ऊपर वाला ऑप्शन जो है वो, वो उसके ऊपर टैप कर लेना है। एसबीआई की पेमेंट गेटवे है ये। और उसके बाद आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा तो आपको देखने के बाद नेक्स्ट कर देना है। मैंने नेक्स्ट कर दिया है। यहाँ पे कि स्टेट में कितने सारे पासपोर्ट ऑफिस है, तो यहाँ पे नीचे आके नेक्स्ट कर लेना है। उसके बाद अगेन सिलेक्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करके आपके जो भी नज़दीकी पासपोर्ट ऑफिस है, चाहे post office passport passport office है या फिर रीजनल पासपोर्ट ऑफिस है, उसको सिलेक्ट कर लेना है। मैंने कर लिया है। और उसके बाद यहाँ पे जो कैप्सा दिख रहा है five A two F Y, तो इस तो चलिए कैप्सा फिल कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों अगेन यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है और यहाँ पे आपको दिखाएगा कि please complete your transaction within five minutes. तो यहाँ पे पे एंड बुक अपॉइंटमेंट में क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए सत्ताईस फोर दो हज़ार बाईस के अपॉइंटमेंट दिखा रहा है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पे एंड बुक अपॉइंटमेंट में क्लिक करते हैं। सो दोस्तों उसके बाद आपके सामने ऐसा पेमेंट गेटवे ऑप्शन आ जाएगा, नेट बैंकिंग मतलब S B I net banking, Aadhaar bank net banking and S B I card payment. तो मैं S B I card payment में क्लिक करके कंटिन्यू करूँगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको ऐसा ऑप्शन दिखेगा, कंफर्म कर लेना है। इस बार आपको आपका कार्ड के डिटेल डाल लेना है, एसबीआई के क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड जो भी है उसका डिटेल आपको यहाँ पे डाल लेना है, जैसे कि कार्ड होल्डर के name, card number, expiry date, CVV number. उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पे नाउ बटन जो है थोड़ा सा लेफ्ट साइड में आपको स्क्रॉल करेंगे तो दिखेगा, यूजुअली दिखते नहीं है, तो पे में क्लिक करना है। और देखिए यहाँ पे अभी ओटीपी आएगा मेरा बैंक की तरफ से, ओटीपी डाल के मैं मेक पेमेंट में क्लिक करूँगा, ओटीपी आ चुका है। आप एसबीआई चालान के ज़रिए भी पेमेंट कर सकते हो, बट वो लेंदी प्रोसेस है। तो देखिए यहाँ पे प्रोसेस बता रहा है ट्रांजैक्शन कंप्लीट नहीं हुआ। तो चलिए अगेन हम अभी एप्लीकेशन का थ्री डॉट में क्लिक करके होम पेज में जाते हैं और पेमेंट का स्टेटस चेक करेंगे। तो अगेन यहाँ पे एप्लीकेशन के ऊपर आ गया, ऊपर वाला एप्लीकेशन मैंने सबमिट किया था अभी, उसके ऊपर टैप करेंगे और थ्री डॉट में अगेन क्लिक करेंगे और ट्रैक पेमेंट स्टेटस में क्लिक करेंगे सबसे नीचे जो था। तो देखिए यहाँ पे पेमेंट पेंडिंग बता रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों कई बार इमीडिएट होता है, कई बार समय लगता है। तो मैं यहाँ पे थोड़ा समय के बाद।
तो दोस्तों चार घंटा छोड़ने के बाद फिर से मैं एप्लीकेशन को होम पेज में आके थ्री डॉट में जाके पेमेंट स्टेटस चेक करूंगा। अभी देखते हैं क्या दिखाता है। ट्रैक पेमेंट स्टेटस में अगेन क्लिक करेंगे। तो दोस्तों इस बार देख सकते हो सेम डे और चार घंटे के बाद मुझे पेमेंट सक्सेस दिखा रहा है। अगेन होम पेज में जाएंगे और इस बार अगेन सेव व्यू एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। आ, तो देखिए यहाँ पे पेमेंट रिसिप्ट भी हमारा आ चुका है, ऑनलाइन पेमेंट रिसिप्ट। तो आप शायद इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हो, हालांकि ज़रूरत नहीं पड़ेंगे, आप कभी भी इसको आ, ले सकते हो। क्लोज कर देते हैं। अगेन वहाँ पे जाते थ्री डॉट में शेड्यूल अपॉइंटमेंट में क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे बता रहा है you have not taken appointment, तो यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक करना है। तो अगेन दोस्तों आपके आसपास में जो भी पासपोर्ट ऑफिस है वो सारा यहाँ पे देखने लगेंगे, अपॉइंटमेंट अवेलेबल है कि नहीं। तो यहाँ पे नीचे आके नेक्स्ट में क्लिक करना है। अगेन सिलेक्ट में क्लिक करके मैंने जो पहले सिलेक्ट किया है अगेन दोबारा से सेम पोस्ट ऑफिस को ही मैंने सिलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे कैप्सा डाल के आगे कंटिन्यू करना है। नेक्स्ट में क्लिक करते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों इस बार कैलेंडर वाला ऑप्शन आ गया है। कैलेंडर के ऊपर क्लिक करके अपने डेट के हिसाब से आप इस बार फाइनल अपॉइंटमेंट शेड्यूल कर सकते हो, मतलब पक्का कर सकते हो कि आप कब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आ सकते हो, उसके हिसाब से आप डेट सिलेक्ट कर सकते हो। तो कैलेंडर में क्लिक करके मैं ट्वेंटी सेवन को ले लूँगा और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन भी सिलेक्ट है, ओके कर देते हैं और बुक अपॉइंटमेंट में क्लिक करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे टाइम सिलेक्ट का ऑप्शन नहीं है, सिर्फ डेट ही दिखा रहा है और टाइम शायद ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो मैंने बुक अपॉइंटमेंट में क्लिक कर दिया है। तो देखिए appointment booked successfully, your appointment number, बाकी सारा डिटेल्स अब तो देखिए यहाँ पे एसएमएस आ, आ चुका है। तो दोस्तों अभी हमारा एक काम रह गया है, हमने जो अभी अपॉइंटमेंट बुक किया उसका एक रिसिप्ट होता है, उस रिसिप्ट को डाउनलोड करके प्रिंट लेना होगा। साथ में हमने जो भी डॉक्यूमेंट अभी यहाँ पे सिलेक्ट किया, आधार और जो भी आईडी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ है, सब ओरिजिनल साथ में लेके जाना होगा। तो उसके लिए मैंने कंप्यूटर यूज़ कर रहा हूँ अभी। तो कंप्यूटर में क्रोम ब्राउज़र में जाके पासपोर्ट सेवा का ऑफिशियल website में आ चुका हूँ और यहाँ पे आके आपको क्लिक करना है एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन, ये नीचे वाला ग्रीन वाला। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे लॉगिन आईडी डालने के लिए बोलेगा। तो मैंने अपना लॉगिन आईडी, ईमेल आईडी को ही सिलेक्ट किया था, तो अपना लॉगिन आईडी डाल के यहाँ पे कंटिन्यू में क्लिक करना होगा और यही से हम अभी पेमेंट रिसिप्ट डाउनलोड कर पाएंगे, क्योंकि मोबाइल में आप प्रिंट नहीं ले पाओगे। और डाउनलोड कर सकते हो पीडीएफ, बट यहाँ से हम डायरेक्ट प्रिंट भी ले सकते हैं। अगर आपके कंप्यूटर में प्रिंटर अटैच है तो आप आपके मोबाइल से करेंगे तो आपको नियर बाई कोई भी साइबर कैफ़े में जाके जहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन है वहाँ पे जाके आप प्रिंट ले सकते हो। तो यहाँ पे अभी मेरा पासवर्ड डालना है और नीचे कैप्चा डाल के लॉगिन में क्लिक करना है। दोस्तों अभी हमने जो भी डॉक्यूमेंट वहाँ पे सिलेक्ट किया है, Aadhar और अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन के लिए मार्कशीट, एडमिट सर्टिफिकेट सब ओरिजिनल प्लस जेरोक्स एक एक कॉपी लेके जाना होगा साथ में। तो लॉगिन पे क्लिक करते हैं। सो लॉगिन में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आके व्यू सेव्ड एप्लीकेशन ऊपर वाला ऑप्शन दिख रहा है ना, जो सिलेक्टेड है उसके ऊपर क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे क्लिक करना है। सो वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो एप्लीकेशन हमने सबमिट किया है, यहाँ पे भी दो एप्लीकेशन। तो ऊपर वाला एप्लीकेशन का पेमेंट सक्सेस दिखा रहा है, इसको सिलेक्ट कर लेना है यहाँ पे क्लिक करके, देखिए। और उसके बाद नीचे यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। आने के बाद प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट वाला एक ऑप्शन दिख रहा है, वहाँ पे क्लिक करना होगा। देखिए यहाँ पे, तो चलिए इसके ऊपर क्लिक करते हैं। तो क्लिक करते ही ये खुल जाएगा, एक्सपेंड हो जाएगा एक्चुअली। आपको फिर से एक बार डिटेल देखने के लिए मिलेगा। और नीचे प्रिंट एप्लीकेशन रिसिप्ट का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद ओके में क्लिक करना है। आपके प्रिंटर वगैरह कनेक्ट रहेगा तो इमीडिएट प्रिंट हो जाएगा यहाँ पे। तो देखिए कुछ ऐसा दिखता है ये, ये आपको साथ में कैरी करना है। इसमें सारा डिटेल है, पेमेंट डिटेल से लेकर सब कुछ लिखा है। तो देखिए अभी इस तरीके से हम प्रिंट ले सकते हैं। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पुलिस वेरिफिकेशन के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट पूछते हैं।